नमस्कार, मैं हूं आकर्षण उपल और इस समय आप ये सीधी तस्वीरें देख रहे हैं आईबीएन 24 पर सीएम सिटी करनाल से। दोस्तों, ये देख रहे हैं क्या है? ये दवाइयां हैं, दवाइयां जिससे आम आदमी को लूटा जाता है। आप पूछेंगे कि दवाइयां तो खाने की चीज़ है, डॉक्टर इसे लिख कर लिख कर देता है, तो आखिर इससे लूटा कैसे जा सकता है? तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आज आपके सामने एक बड़ा खुलासा करूंगा कि आखिर दवाइयों की ये कंपनियां और दवाइयों के दुकानदार कैसे दिनों दिन लखपति हो जाते हैं, दवाइयों की कंपनियां करोड़पति और अरबोपति हो जाती हैं, वो भी आपको लूट कर। लूट शब्द का इस्तेमाल इसलिए कर रहा हूं क्योंकि इन दवाइयों की हकीकत, सच्चाई जब आप जानेंगे तो शायद आपके पैरों तले ज़मीन निकल जाएगी। मेरे पास ऐसी ऐसी दवाइयां हैं जिनका रेट 500 से 600 रुपये है, लेकिन दुकानदार ने हमें बताया कि अगर हम चाहें तो ये पत्ते आपको 70 से 80 रुपये में भी दे सकते हैं, लेकिन अधिकतर दुकानदार ऐसा नहीं करते। जेनरिक दवाइयों के नाम पर किस तरह से आम आदमी को लूटा जा रहा है, जेनरिक दवाइयों के नाम पर कैसे आम आदमी के साथ खिलवाड़ कर रहा है, लेकिन सरकारें, नेता, प्रशासन, अधिकारी सब चुप हैं। सबके मुंह पर चेपी लगी हुई है, आंखों के ऊपर चश्मे चढ़े हुए हैं। कोई ये बोलने समझने के लिए तैयार नहीं है कि आखिर इस तरह का जो ये धंधा सरे बाजार चल रहा है कि इसको रोका कैसे जाए। एक गरीब आदमी जिसके पेट में दर्द होता है, जिसका बच्चा बीमार होता है, अगर उसे कोई कहे कि तुझे ये पत्ता डेढ़ सौ रुपये में मिलेगा तो उसे डेढ़ सौ में खरीदना पड़ता है, क्योंकि उसके ऊपर रेट ही डेढ़ सौ रुपये होता है। लेकिन दवाइयों का जो असल रेट है वो दस, पंद्रह या बीस रुपये है। आज हम एक दुकान पर पहुंचे हैं जो कि दुकानदार हैं और वो बताएंगे कि आखिर इस तरह का जो ये धंधा है ये क्यों इतना फल फूल रहा है। इससे पहले कि हम उनके साथ जुड़े, मैं आपको कुछ दवाइयाँ यहाँ पर बताना चाहता हूँ। ये आप दवाई देख देख सकते हैं, इसका नाम है सेफ्योन। इसका रेट आप देख सकते हैं कि पाँच सौ पचास रुपये लिखा हुआ है, पाँच सौ पचास रुपये इसका रेट लिखा हुआ है। लेकिन ये देखिए अस्सी रुपये में आपको ये पत्ता अगर कोई दुकानदार चाहे तो बेच सकता है। अगली दवाई आप देख सकते हैं काल्विस्काई के ट्वेंटी सेवन इस दवाई का नाम है और इसका रेट पढ़िए क्या है, रेट इसका दिया हुआ है दो सौ पैंतालीस रुपये। लेकिन मुझे ये बताया गया है कि ये दवाई ये देखिए पैंतालीस रुपये में मिल सकती है आपको, लेकिन अक्सर दो सौ पैंतालीस रुपये का दवाई का पत्ता बताकर बीस परसेंट तीस परसेंट डिस्काउंट देकर आपको खुश कर दिया जाता है कि हाँ दवाई के ऊपर आपको भारी छूट दे दी गई है, भारी डिस्काउंट दे दिया गया है। लेकिन हकीकत और सच्चाई आपने सुन ली क्या है। इसके अलावा आप एक और पत्ता देखिए, यहाँ पर दो सौ बीस रुपये का इसका रेट है, यानी कि कंपनी ये कहती है कि कोई भी दुकानदार इसे दो सौ बीस रुपये में लीगली बेच सकता है, लीगली यानी कि कानूनी रूप से वो बिल काट कर दो सौ बीस रुपये में बेच सकता है, लेकिन इस पत्ते की कीमत तीस रुपये है। अगली दवाई की तरफ चलते हैं, रेबजोलिन, इसका रेट आप पढ़ सकते हैं एक सौ पंद्रह रुपये।
लेकिन दुकानदार ने हमें बताया कि वो इसे बीस रुपए में बेच सकता है। यानी कि गांव देहात में इस समय क्या हालात होंगे ये आप समझ सकते हैं। एक सौ ग्यारह रुपए का ये पत्ता है और इसको तीस रुपए में बेचा जा सकता है, यानी कि चार गुना से लेकर दस दस गुना तक के जो रेट है वो पत्तों के ऊपर छाप दिए जाते हैं ताकि आपको अच्छे से लूटा जा सके। हालांकि जिस दुकान में हम खड़े हैं, इन दुकानदार ने दावा किया है कि जो रेट ये बताए जा रहे हैं मैं इन्हीं रेटों के ऊपर बेचता हूं, क्योंकि मैं जानता हूं आम आदमी के दर्द को। इसके बाद देखिए एक सौ चौरानवे रुपये का ये पत्ता है। जी हाँ, एक सौ चौरानवे रुपये का पत्ता है और ये पत्ता आपको मिल जाता है मात्र पच्चीस रुपये में, यानी कि जो रेट इसके ऊपर दिया गया उससे आठ गुना महंगा ये पत्ता अगर कोई दुकानदार बेच दे तो उसे कोई कानूनी तौर पर रोक नहीं सकता। आप किसी कोर्ट में कोई केस फाइल नहीं कर सकते क्योंकि वो इसका बिल काट सकता है। इसके बाद एक पत्ता है छियासी रुपये का, ये डी थ्री यानी कि विटामिन की दवाई है और ये आपको मात्र पंद्रह रुपये में, ये देखिए पंद्रह रुपये में पंद्रह गोलियां, यानी एक रुपये की एक गोली मिल सकती है, लेकिन पत्ते के ऊपर रेट छापा गया है छियासी रुपये। इसके बाद एक और पत्ता आता है चार गोलियों का, जिसका रेट है एक सौ आठ रुपये, एक सौ आठ रुपये इसका रेट है और ये बीस रुपये में पत्ता आपको मिल जाता है। यानी आप समझिए कि किस तरह से लूट का ये कारोबार, एक सौ दो रुपये का पत्ता बीस रुपये में आपको मिल जाता है। और इस खबर को देखने वाले दोस्तों, इस खबर को ज़रूर शेयर करें क्योंकि आज रात को काफ़ी लोगों की नींद उड़ने वाली है, खासकर उन कंपनी वालों की जिन कंपनियों ने इतने भारी भरकम रेट के साथ ये पत्ते बाजार में उतारे हैं। यहाँ पर सवाल सिर्फ और सिर्फ एक है कि आखिर इतना भारी एमआरपी रखने का मकसद और मतलब क्या है। ये सवाल लेकर हम रजत खन्ना जी से जुड़ेंगे, जो कि खुद पिछले लंबे समय से दवाइयों के कारोबार में है, लेकिन अक्सर कोरोना काल में भी इन्होंने बताया था कि कैसे ये लूट का पूरा धंधा चलता है। रजत जी, ये क्या मकसद है? पत्तों के ऊपर रेट दो सौ रुपये और एक्चुअल में पंद्रह से बीस रुपए में मिल जाता है। ये पूरे का पूरा धंधा क्या है, नेक्सस क्या है, क्या कुछ बताना चाहेंगे? आम लोग कैसे पहचान करें कि वो जेनेरिक दवाई खरीद रहे हैं, नॉर्मल दवाई खरीद रहे हैं और उसका रेट क्या है?
आकर्षण जी नमस्कार। सबसे पहले मैं आपके दर्शकों को ये बताना चाहूँगा, कई बार तो हमें भी नहीं पता लगता कि ये जेनरिक है या एथिकल। दो तरह की कंपनियां होती हैं, जैसे जेनरिक, जेनरिक होता है नेट रेट्स में जो सामान आता है, और एथिकल होता है जो कंपनी के ब्रांड्स होते हैं बड़े-बड़े, उसमें जो एथिकल्स में है जो मार्जिन है ऑलरेडी 23 से 24% हमें मिलता है, जो कि हम 20% मार्केट में काट रहे हैं। लेकिन कई जगह ऐसा होता है, जैसे अब ये पत्ता है, इस पर एमआरपी आप देख सकते हैं सैंतालीस रुपये पचास पैसे है, ये एक्चुअल हम दस रुपये में बेचते हैं, छः सात रुपये का ये पत्ता हमें आता है। तो दुकानदार क्या करता है, सैंतालीस पे भी बीस काट देगा तो चालीस रुपये का हो गया, तो ऑलरेडी वो फिफ्टी परसेंट मार्जिन ले चुका है। तो कंपनीज अब ऐसे कैसे करती है, जैसे प्रोटीन पाउडर है तीन सौ पाँच प्रिंट है, ये हम
रेट तीन सौ पाँच रुपये छपा हुआ है, आप लीगली तीन सौ पाँच में बेच सकते हैं।
हम ती, हम तीन सौ पाँच ही बेच सकते हैं, तीन सौ छः में नहीं बेच सकते, तीन सौ चार में बेच सकते हैं, पर ऑलरेडी अगर हम इसको सत्तर में भी बेचें तो हमारा फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट है।
यानी पैंतीस रुपए का आता है ये।
पैंतीस और चालीस के बीच में पड़ता है तो सत्तर रुपये में भी हम बेचें तो फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट है।
पैंतीस रुपए की कॉस्टिंग है, देखिए पैंतीस रुपए की कॉस्टिंग है इस प्रोटीन के डब्बे की, और उससे लगभग आठ गुना महंगा इसका रेट तीन सौ पांच रुपए छाप दिया गया, ताकि कोई भी दुकानदार किसी भी आम आदमी को लूट सके और मोटा प्रॉफिट कमा सके। रजत जी, यहां पर सवाल ये है, बहुत सारे जो दवाइयों के दुकानदार हैं उनकी नज़रों में आप भी चुभेंगे, मैं भी चुभूंगा, जबकि आम लोग इस बात की प्रेज करेंगे कि आपने इतनी बड़ी बात रखी है। आप ये जो इतना बड़ा खुलासा खुद कर रहे हैं कि पैंतीस रुपये में आता है, सत्तर रुपये में भी बेचते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आम आदमी खरीद कर खुश है। ये इतना इतने मार्जिन के साथ जो एमआरपी डिसाइडेड है, गवर्नमेंट को क्या लगता है आपको कि इसमें एंटरटेन नहीं करना चाहिए?
नहीं, गवर्नमेंट को अगर गवर्नमेंट एंटरटेन नहीं करेगी तब तक गरीब आदमी का फ़ायदा नहीं होगा।
हम्म।
गरीब आदमी इस टाइम पिस रहा है।
हम्म।
इस टाइम जो हालात हैं कोरोना में, लोगों के हालात फाइनेंशियल पोजीशंस नहीं है, चाहे वो बिजनेसमैन हो चाहे वो गरीब आदमी हो, कि दवा तो एक रोज़ की हमारी ज़रूरत ज़रूरत है, जिसके लिए हमें इतना मार्जिन लोगों से नहीं लेना चाहिए।
हम्म। हम्म।
और आप 10-15 परसेंट प्रॉफिट 20 परसेंट तक मैक्सिमम अपनी परचेज पे लें, बहुत है।
हम्म।
अगर पैंतीस रुपये में आप बीस परसेंट लेते हैं तब भी पचास रुपये तक दें, ठीक है।
हम्म।
हम साठ सत्तर में दे देते हैं। कई बार क्या होता है, अप एंड डाउन होता है कोरोना में, कुछ आइटम्स महंगी भी हुई हैं, कम भी हुई हैं, तो इसलिए हमें नहीं आया।
हम्म।
लेकिन इतना मार्जिन पाँच पाँच सौ परसेंट मार्जिन लेना गलत है। जैसे कि
नहीं, जो ये कंपनियां हैं सर, जब आपने बताया कि अब ये देखो एक सौ पंद्रह रुपये इस पे कंपनी ने छाप दिया, एक सौ पंद्रह रुपये छाप दिया और बीस रुपये में ये मिल जाता है, बीस रुपये में आपका मार्जिन भी है। एक सौ पंद्रह रुपये कंपनी का छापने का मकसद क्या है? कंपनी अगर चाहे तो इसका रेट पच्चीस रुपये तीस रुपये रख दे, उन्होंने एक सौ पंद्रह क्यों छापा? ये क्या नेक्सस है पूरा?
कंपनी के इसी में दो, इसी जैसे ये है इस रेबीजोन डीएसआर, इसमें है रेबी पर जो खाली पेट वाला कैप्सूल है।
हम्म। हम्म।
अब ये मान लो जैसे किसी भी कंपनी का, मैं कंपनी का नाम नहीं लूँगा, बेसिकली इसकी कॉस्टिंग जो है दस से बारह रुपये हमारी होती है, हम बीस रुपये में बेच देते हैं।
हम्म।
लेकिन कुछ ही कंपनी का ऐसा है जिसमें दो सौ रुपये एम आर पी और मार्जिन सिर्फ हमें तीस रुपये ही होता है, तो एक सौ अस्सी का बिकता है।
हम्म।
तो कंपनी को दोनों तरफ से प्रॉफिट है, बड़ा ब्रांड बेचने से में भी और मतलब टर्नओवर पे खेलने के लिए जेनरिक में भी।
हम्म।
ये कुछ दुकानदार इसको क्या करते हैं, प्रिंट पे लगा के ट्वेंटी परसेंट ऑफ कर देते हैं, जो आजकल कुछ मार्केट्स में चल रहा है, महावीर दल के आगे या कल्पना चावला के आगे।
हम्म।
तो बेसिकली आपको एक सौ दस पे बीस परसेंट कर देंगे, क्योंकि ये उनका ये उनका मोनोपोली का प्रोडक्ट होगा, आसपास नहीं मिलेगा। आपने खाली पेट वाला या डॉक्टर ने लिखा है, उन्होंने उसको रिप्लेस करके ये वाला डाल देना है और उसमें ऑटोमेटिकली मार्जिन होता है। बेसिकली खाली पेट वाला कैप्सूल बीस रुपये से ऊपर रिटेलर कस्टमर को नहीं मिलना चाहिए।
तो ये माना जाए रजत जी, फिर ये माना जाए कि जो अस्पतालों के अंदर बड़ी बड़ी दुकानें हैं जिनका लाखों रुपए महीने का किराया, और चंडीगढ़, दिल्ली, गुड़गांव जैसे शहर में तो करोड़ों रुपए महीने का किराया, तो इसका मतलब कि आम आदमी की जेब पर डाका डालकर ये किराए निकल रहे हैं।
सर ऐसा नहीं है। देखो, अब कोई भी काम होता है उसमें बदनाम नर्सिंग होम के अंदर होते हैं। नर्सिंग होम में कोई भी डॉक्टर है वो हल्का ब्रांड, जेनरिक ब्रांड नहीं लिखता। वहाँ जो ब्रांड चल रहे हैं उसमें तेईस से सताईस परसेंट मार्जिन होता है, वो पंद्रह, दस पंद्रह परसेंट डिस्काउंट कर देते हैं। इस बुरे मतलब जो ये सारा काम है इसमें बदनाम नर्सिंग होम वाले हो रहे हैं। किराए उनके ज़्यादा होते हैं लेकिन उनकी सेल भी ज़्यादा होती है। ऐसा नहीं है कि वो सस्ते वाला माल महंगे में बेच रहे हैं, पर हाँ जो बाहर बिक रहा है उसे नर्सिंग होम वाले बदनाम होते हैं। पर वहाँ पर जो ब्रांड्स हैं वो सारे अच्छी कंपनी के, एथिकल, सन फार्मा, सिप्ला के महंगे वाले चलते हैं। हल्के वाला ब्रांड वहाँ कहीं नहीं बिकता, उसकी पहचान।
यानी कि नर्सिंग होम के अंदर जो दवाइयां हैं, कहने का मतलब है कि अगर वो एमआरपी पर चीज़ें बेचते हैं या एमआरपी पे पाँच सात दस परसेंट डिस्काउंट देते हैं तो वो ठीक है, एथिकल दवाई है वो।
सर ऐसा नहीं है कि हर नर्सिंग होम प्रिंट पे दे रहा है। अब इंजेक्शन है, अब जैसे अब आपका मेरोपेनम इंजेक्शन है उस पर तीन हज़ार रुपये प्रिंट है, अब आप उसकी कॉस्टिंग लगा लो सात सौ आठ सौ रुपये है तो नौ सौ हज़ार रुपये का नर्सिंग होम के अंदर बिक जाता है, पर तीन हज़ार का कोई नहीं बेचता, ऐसा नहीं है। लेकिन जो बाहर जितने दुकानें, जो टैबलेट सेक्शन की मैं बात कर रहा हूँ, हम नर्सिंग होम की बात ना करें, मुद्दा ना घुमाएं, जो ये जेनरिक है, जेनरिक जो है मतलब पाँच पाँच सौ परसेंट प्रॉफिट में बेचा जा रहा है, बिल्कुल 500 परसेंट।
पाँच सौ परसेंट प्रॉफिट में।
जैसे अब ये सिफ्रॉक्सिम टैबलेट आपने दिखाई है, ये हायर एंटीबायोटिक है, साढ़े पाँच सौ रुपये एम आर पी है, अस्सी रुपये को मेरे, मेरे को पड़ता, हम सौ रुपये में बेच देते हैं, मतलब दस रुपये की गोली बेच देते हैं। लेकिन अगर आप जाएँ कहीं आप, तो जैसे गाँवों में लोगों को नहीं पता, पढ़े लिखे लोग नहीं है, साढ़े पाँच सौ का कई बार तो हमें भी नहीं पता चलता कि ये जेनरिक है या क्या है, कार्बन कॉपी है।
बड़े बड़े शहरों में भी नहीं पता ऐसे तो।
इसे हम डी बोलते हैं, आ, मतलब डुप्लीकेट भी बोल सकते हैं या इसको कुछ भी बोल सकते हैं। ये बेसिकली जो केमिस्ट है वो उसको रिप्लेस करते हैं बड़े ब्रांड से और सस्ता करके बेचते हैं।
तो यानी कि अब समझने वाली बात यह है कि दो सौ पैंतालीस रुपये प्रिंट है और आपको ये पत्ता मिल जाता है मात्र पैंतालीस रुपये में। इससे समझिए पूरे के पूरे इस सिस्टम को, जो कि रजत खन्ना है, उन्होंने बताया कि जो ये बड़ी बड़ी कंपनी है कहीं ना कहीं अपनी सेल बढ़ाने को लेकर कि अगर मुझे एक टांगों के दर्द की दवाई बनानी है, अगर सिप्ला जैसी कंपनी है, जाइडस जैसी कंपनी है या कोई और कंपनी है, अगर उसका रेट इतना है, मेरा माल पहले बिके तो उनसे ज़्यादा एमआरपी देकर आपको बरगलाया जाता है, उस पर एमआरपी बढ़ा दिया जाता है और उसके बाद उस पर मार्जिन इतना रख दिया जाता है कि दुकानदार उन कंपनियों को छोड़कर इन कंपनियों का जो माल है वो लेने को मजबूर हो जाए। सर ये क्या चीज़ है, ये ये लेकर आए हैं आप?
सर ये नेबुलाइजर आप देखिए, ये हम साढ़े आठ सौ रुपये तक बेच देते हैं, जिसकी एक साल की गारंटी होती है। इस पर एम आर पी अट्ठाईस सौ रुपये है। पहले इस पर अट्ठाईस सौ होता था, लेकिन दो दिन पहले गवर्नमेंट ने इसको डीपीसीओ में लिया, ड्रग प्राइस कंट्रोल। अब इस पर एक फिक्स एम आर पी आ जाएगा जो लो होगा, नियर अबाउट चौदह सौ से पाँच सौ पंद्रह सौ रुपये के बीच में, जो कि रिटेलर या केमिस्ट जो भी है उसको हज़ार बारह सौ कम अकॉर्डिंग टू कंपनी बेच सकता है। गवर्नमेंट कर रही है, ऐसी आइटम्स ला रही है, कोरोना के टाइम जैसे काफ़ी आइटम्स करी हैं उन्होंने, लेकिन इन मेडिसिन के ऊपर भी गवर्नमेंट को कंट्रोल करना चाहिए। इन जेनरिक कंपनी के जो जितने भी एम आर पी हैं उसको कंट्रोल प्राइस में लाना चाहिए, ताकि वो किसी भी आम आदमी, गरीब आदमी या किसी पेशेंट का, क्योंकि हर आदमी की ज़रूरत है दवाई, नुकसान ना हो।
तो जेनरिक और एथिकल में क्या असर का भी फ़र्क होता है? अभी ऐसा है कि एथिकल मुझे दो घंटे में असर करेगी तो जेनरिक चार घंटे में करेगी, ये चक्कर क्या है पूरा?
सर ऐसा कुछ नहीं है, एक ही वो सारा सामान होता है, उसी से जेनरिक बनना है, उसी से एथिकल बन रहा है। अच्छी कंपनी का अगर आप जेनरिक भी खाओगे तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, फ़ायदा ही फ़ायदा रहेगा, उसमें उतने ही रिजल्ट हैं जितना एथिकल में होता है। सेम कंपनी बनाती है, बनाने वाले सेम है, साइंटिस्ट सेम है और एचआर डिपार्टमेंट उनके सेम है, जिस पे वो टेस्ट करते हैं वो सब चीज़ें सेम है, ऐसा कुछ नहीं।
हम्म सिर्फ पत्ता बदल गया,
अगर आप सिर्फ पत्ता बदल गया, नाम बदल गया और एमआरपी बदल गए,
नाम नाम बदल गया, पत्ता बदल गया, यानी कि बोतल वही है, अंदर जो सामान है वो वही है और बोतल बदल दी गई, ऐसा इन्होंने बताया। आप सभी से अपील, जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं इसे साथ के साथ जरूर शेयर करें और जेनेरिक दवाइयों के ऊपर जो ये पूरे का पूरा नेक्सस है, पूरे का पूरा जो ये धंधा है, किस तरह से फल फूल रहा है, कैसे जेनेरिक दवाइयों के नाम पर आम आदमी, गरीब आदमी, मुझे और आपको लूटने की कोशिश नहीं हो रही, बल्कि बाकायदा लूटा जा रहा है। लेकिन हमारी सरकारें, हमारे नेता किस तरह से चुपचाप बैठकर तमाशा देख रहे हैं, क्योंकि वो भी जानते हैं कि अगर आम आदमी लुटेगा तो उनकी जेब में पैसा सिर्फ और सिर्फ तभी आएगा, क्योंकि ये जो बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं इनके साथ किस तरह की सांठगांठ होती है, बड़े-बड़े लोगों का हाथ इनके सर पर होता है। सिवाय इसके कोई भी कारण नहीं हो सकता कि डेढ़ डेढ़ सौ रुपये पत्ते के ऊपर प्रिंट लगाकर पंद्रह रुपये में वो पत्ता बिक सकता है बाजार के अंदर, लेकिन एक सौ पैंतीस रुपये सिर्फ और सिर्फ आम आदमी को लूटने के लिए वहां पर बना दिए जाते हैं, जोड़ दिए जाते हैं। आप सभी से अपील, इस वीडियो को देखें भी, इसे शेयर भी करें और ये सबसे बड़ा मामला सबसे पहले आपने आई बी एन ट्वेंटी फोर पर देखा, इसे हर फोन तक जरूर पहुंचाएं। धन्यवाद।